नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुर धर्मार्थ पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों सूर्य देव को जल चढ़ाते समय भूल से भी ना करें ये गलतियां पुराणों के अनुसार कहा जाता है कि संसार के समस्त मनुष्य को स्नान करने के बाद सूर्य देव को अवश्य जल चढ़ाना चाहिए तामबे के लोटे से जल चढ़ाना बहुत ही अच्छा माना जल के साथ अक्षत वफूल मिश्रित कर सूर्य देव को जल चढ़ाने से सूर्य देव बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं। बहुत से लोगों की राशी में सूर्य की दशा ठीक नहीं होती इन लोगों को अवश्य ही रोजाना सनान करने के बाद सूर्य देव को जल चढ़ाना चाहिए। गलतियां कर रहे हैं तो सूर्य देव को जल चढ़ाना और ना चढ़ाना एक सम्मान है। जानते हैं सूर्य देव को जल चढ़ाते समय होने वाली गलतियों के बारे में हो सकता कि इनहीं गलतियों के कारण आपके रोजाना सूर्य देव को जल देने से भी आपको किसी भी तरह का कोई लाब प्राप्त नहीं हो पा रहा है। परंतु दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं की वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा दोस्तों को शेर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन अवश्य दबाईएगा जमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि जहां से भी आप जल चढ़ा रही हैं उस स्थान से सूर्य देव को देने वाले अरग्य का जल आपके पैर में किसी भी हाल में नहीं गिरना चाहिए अगर जल चढ़ाते समय आपके पैर में वो जल गिरता है तो ये अच्छी बात नहीं है क्योंकि सूर्य देव क्रोधित हो जाते हैं आपके उपर किसी की अशुभ द्रिष्टी भी पढ़ सकती हैं सूर्य देव को जल को चढ़ाते समय सूर्य देव के इस मंत्र का जाप करें ओम सूर्याय नमह दूसरी बात बिनासनान किये जल ना चढ़ाएं भूल से भी ये गलती ना करें बिनासनान किये सूर्य देव को जल ना चढ़ाएं सूर्य देव को स्वच्छता बहुत ही पसंद है ऐसे में अगर आप बिनासनान किये उन्हें जल चढ़ाएंगे तो वो आप से रुष्ट हो जाएंगे और आप जिस कारण से उ इसके अलावा स्टील, पीतल, कांच, इत्यादी पत्रों का भी उपाय ना करें, सूर्य देव को जल चढ़ाने के लिए हमेशा तामर पात्र का उपाय करना चाहिए, इसके पीछे वैज्यानिक कारण ये भी है कि सूर्य देव की उष्णता से प्लास्टिक से कुछ जहरीली से निकलती है, जो हमारी सेहत के लिए भी अच्छी नहीं होती, चोथी ब्रह्मा मुहूर्त में ही अर्पित करें जल. कोशिश करें की ब्रह्मा मुहूर्त में ही आप सूर्य देव को जल अर्पित करें. रह्मा मुहूर का समय अर्थात सुभह के तीन से पांच बजे का समय सूर्य देव को जल अरपन करने का सबसे अच्छा समय माना जाता है जल चढ़ाने से पूर्व आपके नियमित क्रियातलाप भी पूरा होनी चाहिए आप स्वच्छ वस्त्र पहन कर ही सूर्य को अर्ध्य दे ऐसा करने से नौ ग्रह की क्रिपा जल वाले व्यक्ति के उपर सदैव बनी रहती है पांचवी अक्षत एवं फूल अवश्य हो सूर्य देव को जल चढ़ाते समय जल में अक्षत रूली फूल अवश्य होनी चाहिए अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो अक्षत से काम चला सकते हैं बस खाली सिर्फ जल ना चढ़ाएं छटी बात हाथ सिर के उपर रखें हमेशा अपने हाथ को सिर के उपर रख कर कि सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए जब जल की धारा सूर्य देव को अर्पित करते समय गिरती है तो उसी धारा से देव को देखना चाहिए कहा है कि ऐसा करने से व्यक्ती के उपर सूर्य देव की कृपा बनी रहत अगर आप सूर्य देव को चप्पल पहन कर जल अर्पन करेंगे तो वो आपसे रुष्ट हो जाएंगे और आपके जितने भी काम रुके हुए हैं वो सभी काम भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे इसलिए हमेशा सूर्य देव को नंगे पैरों रहकर ही जल अर्पित करें इस दिन को अवश्य ही हर व्यक्ती को सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए इससे अगर आपकी कुंडली में किसी तरह का कोई सूर्य से संबंधित दोश है तो वो दोश गुण में परिवर्तित हो जाएगा नवी बार भोजन ले अगर आप सूर्य देव को जल चढ़ करते हैं तो ये बहुत ही अच्छी बात है रविवार के दिन लाल कपडे भूल से भी ना पहने अब बात करें उपायों के बारे में तो रविवार का दिन भगवान सूर्य देव को ही समर्पित होता है रविवार भगवान सूर्य देव की पूजा करना बहुत अधिक लाभ के पात्र में आपको जल रखकर भगवान सूर्य देव को हर रविवार को अर्पित करना है अगर आप प्रति दिन नहीं कर पाते हैं तो रविवार को अवश्य करें वैसे आपको प्रति दिन सूर्य देव को जल अवश्य देना चाहिए चाहे आप कोई पूजा नहीं कर पाते अगर आपके पास समय है, तो एक सो आठ बार कर लीजिये नहीं, तो जितनी देर आप जल दे रहे हैं, वहाँ पर खड़े हो सूर्य देव के सामने पांच मिनट तक कर लीजिये, इससे बहुत लाब होता है, गायतरी मंतर का जब करने से, जैसे सूर्य देव को जल अर्पित करते समय जब हम गायतरी मंतर का जब करते हैं, तो हमारी नकाराक्मक उर्जा दूर होती है, रविवार के दिन सुभह जब आप सूर्य देव को अर्धे देते हैं, तो उसमें थोड़ा सा गुन, मिला लीजिये इससे क्या होगा, इससे आपकी सभी इच्छाएं पूरी होंगी अगर आप भगवान देव को, जल अर्पित करते हैं, उसमें साथ थोड़ा गुड मिलाकर अर्पित करते हैं, तो आपकी सभी इच्छाएं पूरी हो जाती हैं, भाग्य का साथ बहुत लोगों को नहीं मिलता है, बहुत से लोग कंप्लेंट करते हैं, कि हमारा भाग्य हमारा साथ नहीं देता है, ऐसे में भाग्य का कारक माना ग सूर्य देव को तो जब आप सूर्य देव को सुभह जल देते हैं तो जल देते समय आपको गायत्री मंत्र का जब करना है और उसके अलावा आपको का साथ चाहिए तो रविवार के दिन गुर और चावल का दान करना अच्छा माना जाता है गेहूं का दान भी कर सकते हैं गेह अगर आपके आत्म विश्वास में कमी आ गई है और आत्म विश्वास आपका कमजोर होता जा रहा है तो ऐसे में आपको चाहिए कि रविवार के दिन अपने माथे पर लाल चंदन का तिलक लगाएं। जब आप जल देते हैं। भगवान सूर्यदेव को तब आप उसमे लाल चंदन डालेंगे। जब सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं, तो उसके बाद उस तामबे के पात्र में थोड़ा सा जो लाल है वो किनारे पर लगा होता है। जब हम कोई भी वस्तु डाल कर अर्पि जाता है उस पात्र से ही अनामिका उंगली में आपको लाल चंदन लेना है और इसे अपने मस्तक पर है अगर आप ये प्रतिदिन करते हैं तो निश्चित बहुत जल्दी आपके आकरशन में व्रिधी होती है आपके सभी काम बनने लग जाते हैं आप अगर व्यापार करते है तो आप जिन से भी डीलिंग करते हैं जिन से भी आपका व्यापार है आपका व्यापारिक रिष्टा है बहुत मजबूत स्थिती में होता है आपके मान सम्मान के साथ आपके आत्म विश्वास में भी व्रिधी होती है सूर्य देव की कृपा पाना चाहते हैं तो लाल मसू अगर आप ब्राहमन को लाल मसूर की दाल दान करते हैं, तो इससे आपके जन्म कुंडली के ग्रह दोश दूर होते हैं. ये आप साथ रविवार कर लीजिए जैसे कि आप दान करते हैं. अब जैसे इस रविवार से आपने रूप किया, तो साथ रविवार लगातार कर देंग तो आपको बहुत जल्दी लाब हो जाता है ग्रह दोशों से मुक्ती मिल जाती है रविवार के दिन गुर खाकर किसी काम पर निकलना चाहिए जैसे प्रातहकाल आप थोड़ा सा गुर खा लेते हैं तो इससे सूर्य देव जाते हैं और गुर और चावल से बनी हुई खीर इससे आपकी तरक्की होती है जीवन में आपको सफलता की प्राप्ती होती है व्यापार हो नौकरी हो हर जड़ह आपको तरक्की मिलती है और अगर आपके घर में कोई बीमार है बहुत समय से बीमार है तो उनसे कहें कि वो सूर्य देव को तामबे के पातर में रोली और ला पूल आप कोई भी ले सकते हैं, गुलाब का, गुढहल का जो भी लाल पुष्प उपलब्ध हो, उसको तामबे के पातर में डाल कर थोड़ी सी या लाल चंदन डाल सकते है, ऐसा करने से सूर्य ग्रह बली हो जाता है, तो आत्म विश्वास बढ़ता है, आत्मा के कारक है सू रविवार के दिन आदित्यहरदय स्तोत्र का पाठ अवश्य करना चाहिए, अगर आप चाहते हैं, आपको सूर्य ग्रह का पूरा लाब प्राप्थ हो चाहे, आपकी जन्म कुंदली में मस्बूत स्थिती में भी हो, तब भी रविवार को आपको आदित्यहरदय स्तोत्र का पाठ अवश्य करना चाहिए, आदित्य हरदय स्तोत्र का पाठ अगर आप तीन बार करते हैं, प्रति दिन या फिर तीन बार रविवार को भी कर लेते हैं, तो इससे भी आपके जीवन की परेशानिया दूर होती है, आपके मन में कोई भी काम ना हो हमने शुरू में ही कहा परेशानी से मुक्ती पाने के लिए आपका आत्मविश्वास बली होना बहुत आवश्यक है, अगर आपके अंदर आत्मविश्वास होगा, तो आप किसी भी परेशानी से मुक्ती पालेंगे और आत्मविश्वास की प्राप्ती तभी होती है, जब सूर्य हमारी जन्म कु तो ये उपाय अवश्य कीजिए। तो थोड़े से अक्षत रोली और बिलवपत्र डाल कर भगवान सूर्य देव को जल देना है। तो एक पात्र के जल को ही साथ बार में दीजिए भगवान सूर्य देव को देखते हुए आपको मंत्र बोलना है। तो इस तरह से आप इस मंत्र को बोलते हुए अगर सूर्य देव को जल अर्पित करते हैं तो जल्दी ही आपके मन की इच्छाएं पूरी हो जाती हैं। आपकी जो भी कामना है भगवान सूर्य देव से कहें थोड़े समय तक आप आदित्य हरिदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। तो एक या तीन या फिर 108 बार गायत्री मंत्र का जाब कर लीजिये या भगवान सूर्य देव का कोई भी एक मंत्र जिसका आप 108 बार जब कर सकते हैं। अवश्य इस उपाय को करने के बाद कीजिये इस से आपकी कामना बहुत जल्दी पूरा हो जाती है। दोस्तों आज की विडियो में हमने सूर्य को मजबूत करने का उपाय बताया सूर्य को मजबूत करना बहुत आवश्यक है। सूर्य आत्मा के कारक है और सबसे जरूरी है आत्म विश्वास का बली होना अगर हम किसी भी। तरह की सफलता पाना चाहते हैं तो तो बहुत जरूरी है कि आप सूर्य देव की आराधना कीजिये। प्रतिदिन कीजिये और रविवार के दिन विशेश रूप से कीजिये उम्मीद करते हैं आज की विडियो से आपको लाब अवश्य होगा। आशा है कि आज की इस विडियो में दी जानकारी आपको पसंद आई होगी। विडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद विडियो के अंत तक बने रहने के लिए।